पापी लोगों पर लक्ष्मी जी क्यों प्रसन्न रहती हैं दर्शक बंधुओं? अक्सर आपने देखा होगा कि जो लोग पाप का सहारा लेकर जीवन यापन करते हैं, झूठ बोलकर, धोखा देकर सीधे सज्जन लोगों को मूर्ख बनाकर धन कमाते हैं, वे लोग अधिक धनवान और खुशहाल जीवन जीते हुए मालूम पड़ते हैं। जो लोग लूट खसोट करके, बेईमानी करके और असली चीज की जगह नकली माल भेजकर धन कमाते हैं, वे ईमानदार लोगों की अपेक्षा अधिक सुखी मालूम पड़ते हैं। ऐसा क्यों जो लोग धन कमाने के लिए छल और हिंसा का सहारा लेते हैं, अधिक फलते फूलते रहते हैं? मित्रों, यही प्रश्न एक बार माता पार्वती ने भगवान शिव से किया था। कब किया था? आइए इस मार्मिक कहानी के माध्यम से समझते हैं। एक समय की बात है, भगवान शंकर और माता पार्वती कैलाश पर्वत पर विराजमान थे और दोनों में विचार विमर्श और वाद विवाद चल रहा था। माता पार्वती प्रश्न करती थी और भूत भावन महादेव भगवान शिव उनके प्रश्न का जवाब दिया करती थी। दोनों अपने अपने प्रश्नों में और उनके उत्तर में उलझे हुई थी। तो अचानक माता पार्वती भगवान शिव से कहने लगे कि हे भगवान, आप तो स्वयं तीनों लोगों के स्वामी हैं, तीनों लोगों के रचयिता है, तीनों लोगों के संहारकर्ता और पालन करता है, क्योंकि ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों एक ही शक्ति है, तीनों एक ही शक्ति के अलग अलग रूप है। माता पार्वती बोली, हे देवाधिदेव, मैं आपसे ये जानना चाहती हूं कि संसार में जो पापी लोग होते हैं, अत्याचारी लोग होते हैं, अहंकारी लोग होते हैं, हमेशा सीधे सज्जन भोले भाले लोगों को कष्ट पहुंचते रहते हैं, कभी धार्मिक अनुष्ठान नहीं करते, वे लोग सुखी क्यों रहते हैं, क्यों धनवान होते हैं? अक्सर ऐसे लोग बहुत बड़े वैभवशाली होते हैं। क्या देवी लक्ष्मी ऐसे ही लोगों से अधिक प्रसन्न रहती हैं? मैं इस बारे में आपसे जानना चाहती हूं। जब भगवान शंकर ने माता पार्वती की बात सुनी तो भगवान शंकर कहने लगे कि देवी पार्वती, ये संसार सागर है, इसमें क्या-क्या होता है इसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। चलिए तुम्हारे प्रश्न का जवाब मैं उदाहरण देकर समझाऊंगा। श्रोताओं, इस प्रकार भगवान शिव माता पार्वती को साथ लेकर जगत का भ्रमण करने के लिए चल देते थे। भगवान शंकर कहते हैं, देवी पार्वती, तुम्हारे प्रश्नों का समाधान भी हमारी इस यात्रा में छुपा हुआ है। दर्शक बंधु, अब तो माता पार्वती और भगवान शिव ने अपना भेष बदला और एक गरीब ब्राह्मण और ब्राह्मणी बनकर दोनों जंगल के मार्ग से पैदल पैदल चल दिए। मृत्यु लोक में भ्रमण करने के लिए चले जा रहे थे।
चलते चलते उन्हें रास्ते में एक कटे हुए वृक्ष की जड़ मिली, जिसकी पृथ्वी से थोड़ी ऊपर ठट निकली हुई थी। और आप तो जानते ही हैं, जब कोई वृक्ष जड़ के पास से टूट जाता है तो उसकी थोड़ी सी टूट बाहर रह जाती है। श्रोताओं, उन्हें थोड़ा अंधेरा हो गया था। उसे आप भगवान शिव की माया भी कह सकते हैं। मित्रों, भगवान शिव माता पार्वती के साथ चलते चली जा रहे थे। अंधेरा होने के कारण भगवान शंकर को वो ठूंठ दिखाई नहीं दी और भगवान शंकर का पैर उस ठूंठ से टकरा गया और जैसे ही उनका पैर उस ठूंठ से टकराया तो भगवान भोलेनाथ आगे की तरफ गिर पड़े। भगवान भोलेनाथ जब जमीन पर गिर पड़े और उनके पैर से रक्त की धार बहने लगी, अब तो माता पार्वती ये देखकर घबरा गई। माता पार्वती ने जल्दी से अपनी साड़ी से पल्लू फाड़ा और उसमें से एक टुकड़ा भगवान शंकर के पैर पर बांधना आरंभ कर दिया। जब कपड़े की पट्टी माता पार्वती ने बांध और भगवान महादेव खड़े हुए उस ठूंठ को देखकर कहने लगे, ये टूटे हुए वृक्ष के ठूंठ तुम बहुत विशाल हो जाओ, तुम्हारी ऊंचाई इस जंगल के सभी वृक्षों से ऊंची हो जाएगी, तुम्हारी शोभा सभी वृक्षों से अद्भुत हो जाए, वृक्षों में तुम सबसे बड़े वृक्ष कहलाओ। श्रोताओं, भगवान शिव ने उस टूटे हुए ठूंठ को कोसने की जगह उल्टा उसे आशीर्वाद दे दिया। भगवान शिव के इस व्यवहार से माता पार्वती बड़ी नाखुश हुई। माता पार्वती से जब रुका नहीं गया तो माता पार्वती भगवान महादेव से कहने लगी, हे भगवान, आपके लीला भी बड़ी विचित्र है। जिस ठूंठ से आपको कष्ट पहुंचा, जिसने आपको चोट पहुंचाई, आपके पैर से देखो कितना रक्त बह रहा है। जिस वृक्ष की जड़ से आप ठोकर खाकर गिर पड़े, आपने उसी वृक्ष को इतना विशाल होने का वरदान दे दिया। भगवान की आपकी माया मेरे को समझ में नहीं आई, इसका क्या कारण है? देवी पार्वती को अत्यंत थित देखकर भगवान शिव कहने लगे कि हे पार्वती, समय आने पर आपको इसका भी जवाब स्वतः ही मिल जाएगा। अब आप कैलाश पर्वत पर चलिए। मित्रों, इस प्रकार माता पार्वती और भगवान शिव जगत का भ्रमण करने के बाद कैलाश पर्वत पर लौट आते हैं और फिर से अपनी धर्म चर्चाओं में व्यस्त हो जाते हैं। परंतु माता पार्वती के मन में बार बार उस प्रश्न का जवाब ना मिलने के कारण व्याकुलता बनी हुई थी कि भगवान ने ऐसा क्यों किया। उनके दिमाग में बार बार वही बात चक्कर काट रही थी। कहने लगी, हे भगवान, मुझे ये बताएं कि संसार के पापी लोग, पापी मनुष्य जो अहंकारी है, जो दुष्ट प्रवृत्ति के होते हैं, वे लोग क्यों सुखी जीवन व्यतीत करते हैं? दुष्ट लोग क्यों ज्यादा समृद्धशाली होते हैं? तो भगवान शंकर ने फिर कहा पार्वती से कि पार्वती जी, इस प्रश्न का जवाब आपको समय के अनुसार मिल जाएगा। आपको समय तक इंतजार कीजिए।
दर्शक बंधु, उसी काल में क्या होता है कि जो ठूंठ था, भगवान शंकर ने उसे विशाल होने का वरदान दे दिया था। अब तो वो टूट बहुत विशाल वृक्ष के रूप में परिणित हो गया। वो ठूंठ से एक अंकुर फूटा और धीरे धीरे एक विशाल वृक्ष का रूप लेता चला गया। वह वृक्ष अब बहुत बड़ा हो गया था और जितने भी उस जंगल में वृक्ष थे, उन सभी वृक्षों से उसकी ऊंचाई बहुत अधिक हो गई थी। धीरे धीरे वह वृक्ष लंबी लंबी शाखाओं वाला और घनी छाया वाला बनता चला गया। दूर दूर तक उसकी छाया फैली रहती थी। इसी बात का उस वृक्ष को मद होने लगा। वो अपने से छोटे सभी वृक्षों को देखकर हंसता था और उनकी खिल्लियां उड़ाता था। घमंड से हर समय सर उठाए रहता था। वो ना तो किसी वृक्ष से मिलकर रहता था और ना ही किसी को अपने आगे कुछ समझता था। परंतु मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि जो व्यक्ति जैसा होता है वो अपने स्वभाव को कभी नहीं छोड़ता। दुष्ट व्यक्ति कभी भी अपनी दुष्टता को नहीं छोड़ता। कई बार कुछ लोग धन पद प्रतिष्ठा पाकर गर्व से भर जाते हैं और यह भी सच है कि फिर भी उतने ही जल्दी नष्ट भी हो जाते हैं। अचानक से अगर किसी को शक्ति मिल जाए, धन मिल जाए तो स्वाभाविक है वो आपे से बाहर जरूर हो जाएगा। कुछ बिरले ही होते हैं जिन्हें धन पद से अभिमान नहीं होता है। श्रोताओं, उस वृक्ष के विशाल होने के बाद अनेक प्रकार के पक्षी उस वृक्ष की लंबी लंबी शाखाओं पर बसेरा करना चाहती थीं। लेकिन वो वृक्ष इतना घमंडी हो गया था कि जो पक्षी उसकी शाखाओं पर बसेरा करने के लिए आते थे, उन्हें वो अपनी शाखाओं से डराकर भगाने की कोशिश करता था। कहता था कि ये पक्षी तो उसकी सारी सुंदरता नष्ट कर देंगे, मेरे ऊपर घोंसला बनाएंगे, दिन रात मेरे ऊपर बीट करेंगे, इनके रहने से मैं दूषित हो जाऊंगा। मित्रों, उसके मना करने के बाद भी पक्षी उसके ऊपर अपना घोंसला बनाकर रहने लगती है तो वो अपनी उसी शाखा को नीचे गिरा देता था, अपने पत्तों को पतझड़ कर देता था। कई बार तो उसने पक्षियों के अंडे और बच्चों को नीचे गिरा दिया। इस बात से पक्षी लोग बहुत दुखी हुए। वे मन ही मन उस वृक्ष को कोसते थे। मित्रों, उस दुष्ट वृक्ष की ये करतूतें भगवान शंकर भी देख रहे थे। धीरे धीरे जब बसंत ऋतु का आगमन होता है, वृक्ष पूरी तरह से पतझड़ होकर फिर से नई डालियां, नए पत्ते धारण करता है। तो आप तो जानते ही हैं कि वसंत ऋतु में वृक्ष कितना सुंदर हो जाता है। अपने आप को देख देख कर उसका गर्व साथ में आसमान पर पहुंच गया था, क्योंकि पूरे वन में उस वृक्ष से सुंदर कोई वृक्ष नहीं लग रहा था। क्योंकि भगवान शंकर ने उसे वरदान जो दिया था, उसको विशाल होने का वरदान स्वयं महादेव ने ही तो दिया था। मित्रों, एक दिन की बात है, बहुत तेजी से आंधी आती है, एक भयंकर तूफान आता है। तूफान का वेग इतना प्रबल था कि जंगल के सारे वृक्ष भयभीत होने लगे, लेकिन वो वृक्ष अपने घमंड में चूर खड़ा था, मुस्कुरा रहा था। उससे छोटे जितने भी वृक्ष थे, वे तो बेचारे मिलजुल कर इकट्ठे रहते थे और वो उस जंगल में अकेला खड़ा था। उसे अपने विशाल होने पर बड़ा घमंड था।
उसका बड़ा आकार होना ही उसके लिए मुसीबत बन गया था। उस तेज तूफान से वो स्वयं को बचाने में असमर्थ था। मित्रों, वही हुआ। उस तेज आंधी ने उस वृक्ष को जड़ से पृथ्वी से उखाड़ कर फेंक दिया और कम से कम सौ क्विंटल मिट्टी उसकी जड़ों से लिपट कर ऊपर आ गई। मित्रों, वो पूरा वृक्ष जमीन से करीब पांच फीट गड्ढा खोदता हुआ पृथ्वी पर गिर पड़ा। उसका बड़ा होना ही उसके विनाश का कारण बन गया। वृक्ष जमीन से उखड़कर जमीन पर ही औंधे मुंह गिर पड़ा। श्रोताओं, उसी मार्ग से भगवान शंकर और माता पार्वती फिर से संसार भ्रमण करने के लिए चल देते हैं। माता पार्वती को तो भगवान शंकर से अपने प्रश्न का अर्थ जानना था, इसलिए माता पार्वती ने भगवान शंकर से कहा, भगवान कि भगवान, मेरी समझ में नहीं आता कि आप मेरे प्रश्न का जवाब कब देंगे। तो भगवान शंकर कहने लगे कि पार्वती जी, चलो आज हम मृत्यु लोक का भ्रमण करने के लिए चलते हैं। मित्रों, इतना कहकर बातचीत करते हुए शिव और पार्वती जी साथ साथ भगवान शिव जंगल के रास्ते से चल पड़ते हैं, जिस रास्ते में वो विशाल वृक्ष जड़ सहित उखड़कर नीचे पड़ा था। भगवान शंकर और माता पार्वती उसी स्थान पर आ जाते हैं। जब उस वृक्ष को गिरा हुआ माता पार्वती ने देखा तो भगवान शंकर से कहने लगी कि हे देवादिदेव, आपके लीला भी कितनी विचित्र है। देखो, ये कितना सुंदर वृक्ष है, कितना विशाल वृक्ष है। इस वन में इसके मुकाबले का एक भी वृक्ष नहीं है। ये वृक्ष सबसे बड़ा है, सबसे सुंदर है। इसकी छाया कितनी सुंदर होगी, क्योंकि ये सबसे सघन भी हैं। तूफान ने कितना बुरा किया जो इस वृक्ष को जड़ सहित उखाड़ कर पटक दिया। हे भगवान, ये देखो बेचारा जड़ से ही नष्ट हो गया है, इसका क्या कारण है? हे प्रभु, इस सुंदर वृक्ष को आपने इतनी अल्प आयु क्यों दी? इसका क्यों सबूल नाश कर दिया? तो भगवान शंकर माता पार्वती से कहने लगे कि हे पार्वती जी, तुम भी बड़ी भोली हो, जरा गौर से देखो, ये वही ठूंठ है जो आज से कुछ साल पहले हम भ्रमण करने के लिए आए थे, और आपको झांत होगा कि इस ठूंठ से मेरे पैर में ठोकर लगी थी और मेरे पैर से बहुत रक्त बह गया था, मैं पृथ्वी पर गिर पड़ा था। ये वही वृक्ष है, ये वही ठूंठ है। परंतु हे पार्वती जी, मैंने उस समय इसे क्या वरदान दिया था, क्या आपको ये झांत है? माता पार्वती बोली, हाँ प्रभु, मुझे अच्छी तरह याद है, आपने इस वृक्ष को विशाल होने का वरदान दिया था। महादेव कहते हैं, हे पार्वती जी, यदि उस समय में उस ठूंठ को उखाड़ता तो मुझे न जाने कितनी मेहनत करनी पड़ती और ना मैं उसको जड़ से उखाड़ सकता था। उसे जड़ से उखाड़ने के लिए मुझे अथक परिश्रम करना पड़ता, तब कहीं उस ठूंठ को उखाड़ पाता। वह ढूंढ अत्याचारी और अहंकारी था, इसलिए उसका नाश करना मेरे लिए आवश्यक हो गया था। हे पार्वती जी, मैंने इसीलिए उस ठूंठ को विशाल होने का वरदान दिया था, इसीलिए मैंने उससे कहा था कि तुम इस जंगल में सबसे बड़े बन जाओ।
हे देवी देखिए, ये वृक्ष विशाल हो गया, ये वही ठूंठ है और इन सभी वृक्षों से बड़ा भी हो गया। और जब ये बड़ा हो जाता है तो इसने फिर भी अपना अहंकार नहीं छोड़ा। इसकी अकड़ ने ही इसे इस स्थिति में पहुंचा दिया है। ये जंगल के सभी वृक्षों से अपने आप को बड़ा समझने लगा था, पक्षियों को अपने ऊपर बसेरा नहीं करने देता था। ये यात्रियों के लिए भी छाया करने से पहले पत्तों को झाड़ देता था। इसलिए ये वृक्ष बड़ा अहंकारी था और बड़ा पापी था। इसने अपने जीवन में कोई भलाई का काम नहीं किया। और याद रखना, जो लोग सिर्फ नाम के बड़े हो जाते हैं उनसे किसी को कोई सुख नहीं मिलता। उनका जीवन लोहार की उस धौनी की तरह हो जाता है जो सांस तो लेती है पर उसमें जीवन का कोई अंश नहीं होता। जो लोग उस वृक्ष के स्वभाव के होते हैं, जो सिर्फ अपना पेट बड़ा करने में लगे रहते हैं, जो औरों को नीचा दिखाने का काम करते हैं, घमंड के कारण किसी को कुछ नहीं समझते हैं, वे अपने आप को ही देखते हैं, अपने ही शरीर से प्रेम करते हैं, जिनके अंदर अकड़ होती है, ऐसे लोगों को उनका ही अहंकार मार देता है। ऐसे लोग अपने उसी विशेषता के कारण मारे जाते हैं। यदि कोई इस तरह के स्वभाव वाला व्यक्ति बहुत बड़ा धनवान है तो अधिक धन ही उसे मृत्यु के मुख में पहुंचा देता है। लक्ष्मी भी ऐसे लोगों के पास अधिकतर इसीलिए रहती है ताकि उनका सर्वनाश कर सके। आपने देखा होगा कि अधिक धन होने से मनुष्य में कई दोष आ जाते हैं। चींटा जब मरने वाला होता है तो उसके शरीर में पंख उगाते हैं। जमीन पर रेंगने वाला चींटा भी आकाश में उड़ने लगता है, वो उड़ान उसको विनाश की ओर ले जाती है। कहते हैं, बड़ा होना तो सरल है, पर बड़ा बनकर जीना बहुत कठिन है। भगवान शिव बोले, हे देवी, ये वृक्ष जब ठूंठ के रूप में था तब भी इसमें अकड़ थी, मुझे देखकर भी ये झोंका नहीं। जो छोटी सोच वाले लोग होते हैं उनमें बड़ा होने पर इसी तरह अकड़ आ जाती है। वे अपने से बड़े लोगों का सम्मान करना भूल जाते हैं। उनके अंदर नम्रता का अभाव नहीं रहता। और याद रखना, जो झुकता नहीं वो किसी को झुका नहीं सकता। अकड़ के साथ जो जीता है वो थोड़े समय तक ही जी पाता है। इसे मैं एक और उदाहरण से समझाता हूं। हे देवी, जिस तरह मुंह के अंदर जीभ और दांत होते हैं, जीभ जब मनुष्य पैदा होता है तब भी होती है और मरता है तब भी होती है, और दांत जिस तरह मुंह के अंदर जीभ और दांत होते हैं, जीभ जब मनुष्य पैदा होता है तब भी होती है और मरता है तब भी होती है, और दांत जन्म होने के काफी दिन बाद आते हैं और मरने से काफी समय पहले उखड़ भी जाते हैं। दोनों में फर्क इतना है कि जीव के अंदर नम्रता का भाव होता है, वो झुकना जानती है।
इसीलिए उसकी आयु लंबी होती है और दांतों के अदर आकर रहती है, इसीलिए वे बाद में आकर भी पहले चले जाते हैं। इसी तरह जिन मनुष्यों में अकड़ होती है उनका जीवन भी अतिशीघ्र नष्ट हो जाता है। भगवान शिव कहते हैं, हे देवी, इस ठूंठ को उखाड़ने में मुझे बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ी, बड़ी होकर ये खुद पे खुद जड़ सहित उखड़ गई। इसी तरह जो दुष्ट व्यक्ति होते हैं वो कुछ समय के लिए, अल्प समय के लिए धनवान बन जाते हैं, थोड़े समय के लिए सुखी हो जाते हैं और वैभवशाली हो जाते हैं। लेकिन जिस समय मैं उन्हें मौका देता हूं धर्म पर चलने का, उस समय यदि वो नहीं सुधरी, उनमें सुधार नहीं हुआ तो हे देवी पार्वती, जैसे इस वृक्ष का जड़ सहित नाश हो गया, ऐसे ही उन पापी मनुष्यों का भी मैं जड़ सहित विनाश कर देता हूं। श्रोताओं, माता पार्वती की समझ में भगवान शंकर का दिया हुआ उद्देश्य सब आ गया था। माता पार्वती कहने लगी, हे भगवान, आप तो तीनों लोकों के स्वामी हैं, आप धन्य हैं प्रभु, आपकी माया धन्य है, हम तो आपकी इस माया को समझ ही नहीं पाए। तो दर्शक बंधु, भगवान शंकर ने माता पार्वती को बताया कि किस तरीके से पापी मनुष्य अंत में समूल नाश को प्राप्त होते हैं। रावण का नाम भी आपने सुना होगा। रावण कितना बड़ा योद्धा था, विश्व विजेता हो गया था, तीनों लोकों को जीत लिया था। वही रावण भी लंबे समय तक नहीं जी पाया और एक दिन मृत्यु को प्राप्त हो गया। कहते हैं उस रावण के कुल में मंदोदरी को छोड़कर कोई रोने वाला भी नहीं बचा था। जो अहंकार में भरे हुए हैं, अपने अहंकार के सामने किसी भी व्यक्ति को तुच्छ समझते हैं, उसे नुकसान पहुंचाते हैं, किसी का दिल दुखाते हैं या किसी को कोई हानि पहुंचाते हैं, जो अत्याचार करते हैं, पापों से बिल्कुल भी नहीं डरते। अपना काम सीधा करने के लिए वे दूसरों को नुकसान भी करते हैं। वो इन्हीं मनुष्यों की श्रेणी में आते हैं। वो कुछ समय के लिए सुखी तो रह सकते हैं, परंतु दीर्घकाल तक नहीं रह सकते। उनका अंत जैसे इस वृक्ष का समूल नाश हो गया, जड़ सहित ये वृक्ष जमीन पर गिर पड़ा, किसी को इसका नाश करने के लिए हाथ नहीं लगाना पड़ा। ठीक उसी तरीके से उन पापी मनुष्यों का भी अपने आप विनाश हो जाता है। भगवान शंकर कहने लगे, हे देवी, जो भगवान के भक्त होते हैं, जो अपने धर्म पर चलते हैं और धार्मिक नियमों के अनुसार अपना जीवन यापन करते हैं, जो किसी को दुखी नहीं करती, दूसरे के दुख से दुखी होते ही उन मनुष्यों का, उन प्राणियों का तो मैं हमेशा ख्याल रखता हूं। जैसे देखिए, इस जंगल में अन्न वृक्ष भी है जो मिलकर रहते हैं, तूफान का वेग उनका कुछ नहीं बिगाड़ सका। दर्शक बंधु, भगवान शंकर की बात सुनकर कि माता पार्वती बड़ी प्रसन्न होती है और भगवान शंकर से कहने लगी कि हे भगवान, अब मेरे अच्छी तरह समझ में आ गया है कि पापी लोगों के घर देवी लक्ष्मी क्यों रहती है।
आपकी माया का कोई पार नहीं पा सकता। श्रोताओं, इस प्रकार माता पार्वती के प्रश्न का उत्तर देकर भगवान शिव कैलाश पर्वत पर लौट जाते हैं। दर्शक बंधु, ये कहानी से आपने क्या सीखा? कमेंट में हमको बताना। इसी के साथ यह वीडियो समाप्त होती है। जय हिंद, जय भारत।